बुलंद शहर में तीन तलाग का मामला सामने आया है मामले में पीड़ता ने राजुमहिला आयोग की सदसे के सामने न्याय की गोहर लगाई पीड़ता ने बताया कि उसके शोहर ने तीन साल पहले उसे तलाग दे कर घर से निकाल दिया था इसके बाद वो न्याय के लिए दर मेरे शोगर के अन्या पॉर्तों सा अपना सम्धान नहीं है पिर मेरे पती में मुझे मार पीट करता हूँ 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 मुझे मार पाता हूँ रोकती तो वो मुझे साथ में मुझे तिन तलाग देगा रबर से निकाल देगा रोस्ति दूसी रिपस के साथ चाहदी कर ली पूस्मेंगेट से मेरी बच्ची की चीनगे और में तीन साल पतने बढ़ पर लें महिला आयोग की सदसे ने इस मामली में ततकाल FIR दर्ज करने के आदेश पुलिस को दिये है साथ ही जो भी गानूनी कारवाई पीड़ता को चाहिए वो सब दिलाने के आदेश भी दिये उसमें से मैंने महिला आयसो को दिये तीन चार उसके निस्तारण करने के लिए और उसमें से चार आप्लिकेशन कोत वाली को दिये अभी अररणा राय जो बैठ चुकी उनके लिए मैने दे़ दी और एक शिकायत इसमें आट तो यह होगी एक शिकायत इसमें से तीन तलाग किया है और तीन तलाग पर मैंने आदेश किया है और एक शिकायत इसमें आज एक इंजिनियर था और वो बहुत रो रहा था उसकी आई है उसके लिए भी मैं में मुझा एसो को बोला है कि लड़की को यह उसको बलाकर उसका रिस्ता रुखिया पीड़ता जिले के नरसेना थाना क्षेतर अंतरगत गेसुपुर गाउं की रहने वाली है फातिमा का निकाहा खरीब चार साल पहले दिल्ली के सीमपुरी क्षेतर में हुआ था फातिमा का कहना है कि उसका पती एक पेशिवर मुझरिम है जो आए दिन चोरी और अवैद वसू जब उसने इसका विरुद किया तो उसके पती ने मार पीट कर तीन तलाख दे कर घर से निकाल दिया बुलंद शहर से इकबाल सैफी की रिपोर्ट